हेलो फ्रेंड्स, ये transmission line है और आपको इसमें दो कंडक्टर देखने को मिल रहा होगा। ये जो स्ट्रक्चर देखते हो ये transmission tower है और यहाँ पर आपको दो कंडक्टर देखने को मिल रहा होगा, एक इस साइड, एक लेफ्ट साइड और एक राइट साइड। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे थोड़ी देर दूर के बाद आपको दिखाते हैं। वहाँ पे एक और transmission line है, वहाँ पे टावर है, ये आप देख सकते हो ये transmission tower है और इसमें तीन कंडक्टर आपको देखने को मिल रहा होगा। तो चलिए हम उसके उसके पास जाते हैं, उसके नज़दीक जा, जाते हैं और देखेंगे हम दोनों में क्या डिफरेंस है। इसमें तीन कंडक्टर क्यों है, उसमें दो उसमें दो कंडक्टर क्यों है। एक्चुअली जो transmission line होता है उसमें तीन कंडक्टर होता है, आर, वाई और बी, लेकिन इसमें दो ही कंडक्टर क्यों है, तो चलिए हम वो भी जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले जिसमें तीन कंडक्टर है उसके नज़दीक जाते हैं और वहाँ पे आपको शायद दोनों कंडक्टर देखने को मिलेगा, दो कंडक्टर वाला भी transmission line और थ्री कंडक्टर वाला भी transmission line. तो चलिए हम उसके नज़दीक जाते हैं। और यदि आपको transmission line से रिलेटेड या फिर distribution line से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। किसी भी तरह का transmission line से और distribution line से रिलेटेड किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, नहीं समझ में आ रहा हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपको उस पर प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। तो चलिए लगभग उसके नज़दीक आ गए हैं जहाँ पर तीन कंडक्टर है और उसका टावर है। यहाँ पर थोड़े और आगू थोड़े और आगे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे एक टावर दिख रहा होगा, इसमें तीन कंडक्टर है और उसके जस्ट ऊपर से वो दो कंडक्टर वाला भी transmission line उसके जस्ट ऊपर से मूव कर रहा है। तो मैं आपको दोनों एक साथ एक साथ आपको दिखा सकता हूँ और आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखेगा और मैं आपको इसका प्रॉपर रीज़न बताऊंगा ये क्यों है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर तीन कंडक्टर दिख रहा होगा और उसके जस्ट ऊपर से दो कंडक्टर वाला transmission line दिख रहा होगा। तो चलिए इसके और नज़दीक चलते हैं। सबसे पहले हम इसके टावर के पास जाएंगे जिसका जिसमें तीन कंडक्टर है, उसमें किस तरीक़ा से जुड़ा हुआ है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे टोटल तीन कंडक्टर है और इसका मैं आपको टावर दिखाता हूँ। सबसे पहले ये देख सकते हो, ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है मेटल का, ये ये इसका transmission tower है और यहाँ पे आपको तीन कंडक्टर देखने को मिल रहा है। पहला ये, दूसरा ये मिडिल में और तीसरा इस ये उस साइड है। चलिए अब मैं आपको इसके आग, आगे दिखाता हूँ जहाँ पे दोनों दोनों एक साथ आपको दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक टावर से दूसरे टावर के बीच में ये तीन कंडक्टर है, थ्री फेज है, आर, वाई और बी, और इसके जस्ट ऊपर जो है दो कंडक्टर वाला है, दो कंडक्टर वाला transmission line है। एक्चुअली इसके बीच में डिफरेंस ये है, जिसमें तीन कंडक्टर है वो AC AC transmission line है और जिसमें दो कंडक्टर है वो डीसी transmission line है। हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरे वीडियोस को सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।